नमस्कार, आप देख रहे हैं गुडलक टुडे और मैं हूं आपके साथ शगुफ्ता साहिल देव और मेरे साथ मेरा साथ देने के लिए स्टूडियो में मौजूद हैं पंडित shailendra pandey जी। उनके साथ बातचीत करेंगे, आगे बढ़ाएंगे इस शो को। पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार।
तो देखिए, आज इस शो में हम बात करेंगे कि ज्योतिष में संपत्ति के योग कैसे देखे जाते हैं। आप अपना घर बनाना चाहते हैं लेकिन ये सपना आपका पूरा नहीं हो पा रहा, तो क्या है इसके पीछे के कारण, इसके लिए आपको निवारण क्या करने हैं, जानेंगे पंडित जी से विस्तार से। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं आज के गुड लक मंत्र की।
अगर आप अपनी संपत्ति जल्दी बेचना चाहते हो, शीघ्र बेचना चाहते हो, तो हर मंगलवार को हनुमान जी को लाल फूल अर्पित करें। हर मंगलवार को सुबह या शाम हनुमान जी के मंदिर जाएं, उनके चरणों में लाल गुलाब का फूल या लाल गुड़हल का फूल अर्पित करें और ये प्रार्थना करें कि संपत्ति जल्दी से जल्दी बिक जाए। तो ऐसा करने से आपकी संपत्ति जल्दी से जल्दी बिक जाएगी।
और चलिए अब पंडित जी से जान लेते हैं पच्चीस जनवरी के पंचांग के बारे में।
दिनांक पच्चीस जनवरी दो हज़ार तेईस, दिन बुधवार, तिथि है माघ शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि, दोपहर के बारह बज के चौंतीस मिनट तक। नक्षत्र है पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र, रात के आठ बज के पांच मिनट तक। चंद्रमा कुंभ राशि में संचरण कर रहे हैं दोपहर के दो बज के उनतीस मिनट तक। राहुकाल का समय दोपहर बारह बजे से एक बज के तीस मिनट तक। उत्तर दिशा की तरफ यात्रा करने की मनाही है, लेकिन अगर यात्रा करना जरूरी है, मजबूरी है, तो जरा सी हरी सौंफ खाकर और भगवान का स्मरण करके यात्रा करेंगे तो मुश्किल से बचे रहेंगे।
तो चलिए आज के विषय को पंडित जी के साथ आगे बढ़ाते हैं और सबसे पहला सवाल जो मैं पंडित जी से समझना चाहती हूँ वो ये कि ज्योतिष में पंडित जी संपत्ति के योग आखिर कैसे देखे जाते हैं, ये बताइए।
जी देखिए, संपत्ति के दो अर्थ होते हैं। जिस संपत्ति की हम बात कर रहे हैं उसके मोटे तौर पर दो अर्थ हैं, एक है भूमि और एक है भवन, यानी लैंड एंड बिल्डिंग।
भूमि के लिए, जमीन के लिए मुख्य रूप से मंगल जिम्मेदार होता है। जमीन के लिए मुख्य रूप से मंगल की भूमिका होती है। निर्माण के लिए भी, कंस्ट्रक्शन के लिए भी मंगल की भूमिका होती है। हालांकि कभी-कभी इसमें शनि का रोल भी होता है, लेकिन भवन के लिए ज्यादातर शुक्र की भूमिका होती है। अगर हम बिल्डिंग की बात करें तो बिल्डिंग के लिए ज्यादातर शुक्र की भूमिका होती है। जो बने बनाए मकान होते हैं या बना बनाया फ्लैट होता है, उसके पीछे जो ग्रह होता है वो होता है शुक्र यानी वेनस। चतुर्थ भाव और इसका स्वामी संपत्ति के लिए महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि कुंडली के चौथे भाव से हम संपत्ति देखते हैं। इसलिए कुंडली का चतुर्थ भाव कैसा है, उसका स्वामी कैसा है, ये देखना भी बहुत ज्यादा अहम होता है। कभी-कभी सप्तम भाव भी इसमें भूमिका निभाता है, क्योंकि वो चतुर्थ से चतुर्थ भाव है, इसीलिए सातवें खाने की इसमें भूमिका होती है। तो अगर हमें किसी व्यक्ति के संपत्ति को जानना है तो मंगल, शुक्र, चतुर्थ और सप्तम भाव से कुल मिलाकर हम संपत्ति को देख सकते हैं। एक बात याद रखिए कि अगर बात जमीन की होगी तो हमें मंगल पे फोकस करना होगा, और अगर बात होगी फ्लैट की या बने बनाए मकान की तो हमें शुक्र पे फोकस करना होगा। यानी मंगल और शुक्र दोनों संपत्ति से संबंध रखते हैं और दोनों को अलग-अलग मामलों में महत्वपूर्ण तरीके से देखा जाता है।
तो चलिए आज के विषय को और आगे बढ़ाएंगे और भी बातचीत करेंगे पंडित जी के साथ, लेकिन अब बारी आ जाती है राशियों का हाल जानने की। सबसे पहली तीन राशियों का हाल जान लेते हैं। पंडित जी बताइए इनका वक्त कैसे रहने वाला है।
जी, मेष राशि, स्वास्थ्य आपका कुल मिला के इस समय ठीक बना रहेगा। धन लाभ के योग आपके लिए दिखाई दे रहे हैं और आपके परिवार में आपकी व्यस्तता बनी रहेगी। किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। शुभ रंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत, यानी मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है।
वृषभ राशि, आर्थिक स्थिति आपकी बेहतर होगी, मानसिक चिंताएं आपकी दूर होंगी, स्वास्थ्य के मामले में निश्चित रूप से इस समय सुधार होगा। भगवान गणेश की अगर आप उपासना करें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। शुभ रंग होगा आसमानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है अस्सी प्रतिशत। बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है। मिथुन राशि, काम का बोझ थोड़ा कम होगा, परिवार में आपके खुशियां आएंगी, धन प्राप्ति के मजबूत योग आपके लिए बने हुए हैं। खाने पीने की वस्तु का अगर आप दान करें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। शुभ रंग होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है पचहत्तर प्रतिशत। उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है।
चलिए, इसी के साथ वक्त हो गया है आप सभी के सवाल लेने का। आप भी अगर पंडित जी से कुछ पूछना चाहते हैं तो आप भी हमें ईमेल के जरिए अपनी क्वेरी भेज सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है। तो पंडित जी, सबसे पहला सवाल किसका है?
जी, आज का जो पहला सवाल हमें लिखा है वो कीर्ति ने लिखा है और कीर्ति हमें दिल्ली से मेल लिखती हैं। इनकी जन्म की तारीख है बीस मई उन्नीस सौ चौरानवे, नाइनटीन नाइंटी फोर। जन्म का समय है सुबह के दस बज के पंद्रह मिनट और जन्म का स्थान है दिल्ली। कीर्ति कह रही हैं कि काफ़ी लंबे समय से सरकारी नौकरी की तैयारी कर रही हूं, लेकिन मुझे उसमें सफलता नहीं मिल पा रही है, तो मुझे कब तक सफलता मिलेगी सरकारी नौकरी में, मेरा विवाह कब होगा और मेरा वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा। कीर्ति, अगर आप शिक्षा क्षेत्र में सरकारी नौकरी पाने का प्रयास करें तो एजुकेशन सेक्टर आपके लिए सबसे ज्यादा बढ़िया होगा। शिक्षा क्षेत्र में आप गवर्नमेंट जॉब पा सकेंगी, पहली बात। दूसरी बात, सरकारी नौकरी पाने के योग आपके साल दो हज़ार तेईस में बनते हैं, तो इसी साल प्रयास करने पर आपको शिक्षा क्षेत्र में गवर्नमेंट जॉब निश्चित रूप से प्राप्त हो जाएगा। जहां तक आपके विवाह का प्रश्न है, दो हज़ार चौबीस में जून से दिसंबर के बीच का जो समय है वो आपके विवाह का समय होगा। उस समय में आपका विवाह होगा और ऐसी कोई बहुत बड़ी समस्या आपके वैवाहिक जीवन में नहीं दिखती है जिसकी चिंता की जाए, तो उसके लिए परेशान होने की आवश्यकता नहीं है।
क्या उपाय करना चाहिए? कीर्ति, रोज सुबह सूर्य भगवान को जल चढ़ाइए एक बार, सादा पानी, प्लेन वाटर। आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करिए और सूर्य देव से प्रार्थना करिए अपनी बेहतर नौकरी प्राप्त करने के लिए। थोड़ा परिश्रम करिए, आपको सफलता अवश्य मिलेगी।
और चलिए इसी के साथ आज के विषय पर वापस लौटते हुए पंडित जी से एक सवाल, वो ये कि पंडित जी ये बताइए कि भूमि प्राप्त अगर आप करना चाहते हैं तो उस प्रकार के योग कब बनते हैं और कैसे बनते हैं?
अगर आप जमीन खरीदना चाहते हैं, लैंड खरीदना चाहते हैं, भूमि खरीदना चाहते हैं, तो इसके योग कब बनते हैं? अगर आपकी कुंडली में मंगल की स्थिति मजबूत हो, मंगल की पोजीशन मजबूत हो, तो निश्चित रूप से आप जमीन खरीद पाएंगे, आप भूमि खरीद पाएंगे। मंगल का संबंध चतुर्थ भाव से हो या इसके स्वामी के साथ हो तो भी जमीन खरीदने की या जमीन होने की संभावना बनती है। अगर किसी कुंडली में फायर एलिमेंट ज्यादा हो, अग्नि तत्व ज्यादा हो, कुंडली के ज्यादातर ग्रह नवम, दशम और एकादश भाव से संबंध रखते हों, तो ऐसी स्थिति में भी व्यक्ति के जमीन खरीदने की और जमीन रखने की संभावना बन जाती है। अगर किसी की जन्म की तारीख का संबंध एक नंबर से हो, यानी जन्म की तारीख एक हो, दस हो, उन्नीस हो, अट्ठाईस हो, या जन्म की तारीख का संबंध चार से हो, यानी डेट ऑफ बर्थ चार हो, तेरह हो, बाईस हो, इकतीस हो, जन्म की तारीख का संबंध आठ नंबर से हो, यानी आठ हो, सत्रह हो, छब्बीस हो, या जन्म की तारीख का संबंध नौ के अंक से होता हो, नौ, अठारह या सत्ताईस को आपका जन्म हुआ हो, तो ऐसे लोगों का भी झुकाव ज्यादातर जमीन खरीदने में होता है और ऐसे लोग ज्यादातर जमीन खरीदते हैं, ये संभावना उनके जीवन में बनती है।
और चलिए राशिफल के सिलसिले पर वापस लौटते हुए अगली तीन राशियों का वक्त जान लेते हैं पंडित जी से कि इनका वक्त आने वाला कैसे रहने वाला है। पंडित जी,
कर्क राशि, देखिए, अगर आप व्यापार करते हैं या कोई भी रोजगार करते हैं तो उसमें इस समय लापरवाही मत करिएगा। कोई भी निर्णय अगर आप लेने जा रहे हैं तो सोच समझकर निर्णय लेना आपके लिए बेहतर होगा। और दोपहर के बाद से आपकी स्थितियों में सुधार होता दिख रहा है। किसी निर्धन व्यक्ति को अगर हरे फल का दान कर दें तो आपके दिन की मुश्किलें काफी हद तक कम हो जाएंगी। शुभ रंग होगा सुनहरा, और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साठ प्रतिशत, यानी मेहनत ज्यादा होगी, भाग्य थोड़ा कम रहेगा। सिंह राशि, स्वास्थ्य आपका ठीक बना रहेगा। धन लाभ के योग आपके लिए दिखाई दे रहे हैं। इस समय जल्दबाजी में काम करने से बचिएगा। भगवान गणेश की अगर आप उपासना करें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। शुभ रंग होगा लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत, मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है। कन्या राशि, धन का लाभ होता दिखाई दे रहा है। विवाह के मामलों में आपके तेजी आएगी। संपत्ति से जुड़ी हुई अगर कोई समस्या है तो वो समस्या आपकी हल होगी। किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। शुभ रंग होगा हरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है पैंसठ प्रतिशत, यानी जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको लाभ होगा।
और चलिए इसी के साथ शो में वक्त हो चला है एक और सवाल लेने का। तो पंडित जी अब कौन से दर्शक का सवाल ले रहे हैं?
जी, अगला जो प्रश्न है वो नवोदिता ने हमें लिखा है, कोलकाता से लिखती हैं। इनकी जन्म की तारीख है सोलह नवंबर उन्नीस सौ चौहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी फोर। जन्म का समय है शाम के लगभग चार बजे और जन्म का स्थान है कोलकाता। ये कह रही हैं कि कर्ज से बहुत ज्यादा परेशान हैं और परिवार की आर्थिक स्थिति भी बहुत अच्छी नहीं चल रही है, तो क्या उपाय करें जिससे कर्ज से छुटकारा मिले और परिवार की आर्थिक स्थिति बेहतर हो जाए। नवोदिता जी, आपको सबसे पहले मैं बता दूं कि आपका आने वाला समय बेहतर है, इसलिए आने वाले समय में परिवार की आर्थिक स्थिति जरूर बेहतर हो जाएगी और कर्ज के मामलों से बहुत हद तक आपको छुटकारा मिलेगा, ये संभावना भी आपके लिए दिखाई दे रही है। थोड़ा सा इंतजार करें सितंबर दो हज़ार तेईस तक का। सितंबर दो हज़ार तेईस के बाद आपकी स्थितियां लगातार बेहतर होनी शुरू हो जाएंगी। क्या उपाय किया जाएगा? देखिए, एक तो रोज सुबह और रोज शाम संकट मोचन हनुमानाष्टक संकट मोचन हनुमान अष्टक, इसका पाठ सुबह शाम रोज करिए एक एक बार, और एक पन्ना बनवा करके पहन लीजिए। लगभग छह से आठ रत्ती का पन्ना चांदी की अंगूठी में, दाहिने हाथ की सबसे छोटी उंगली में, बुधवार की शाम को पन्ना पहनने से आपको लाभ होगा।
और चलिए पंडित जी से ये समझ लेते हैं कि संपत्ति अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं, लेना चाहते हैं भूमि, तो उसके योग बनते कब हैं, कैसे बनते हैं और कब प्राप्त कर सकते हैं आप।
देखिए, जमीन आप कब खरीदेंगे, जमीन खरीदने की संभावना क्या होती है, ये हमने आपको बता दिया। संपत्ति प्राप्त करने के योग कब बनते हैं, कब आप बना बनाया मकान या बना बनाया फ्लैट खरीदते हैं, आइए वो भी जानते हैं। अगर आपकी कुंडली में शुक्र और मंगल, इन दोनों की स्थिति बेहतर हो, इन दोनों की स्थिति ठीक हो, तो आप बना बनाया मकान या बना बनाया फ्लैट खरीद पाते हैं। शुक्र का संबंध अगर कुंडली के चतुर्थ भाव से हो, शुक्र अगर फोर्थ हाउस से कनेक्ट करता हो, तो भी बना बनाया मकान या बना बनाया फ्लैट आदमी खरीद पाता है। शुक्र और चंद्रमा का संबंध अगर कुंडली में हो, वैसे तो शुक्र और चंद्रमा का संबंध एक बड़ा पोटेंट, एक बड़ा मजबूत राजयोग माना जाता है। अगर कुंडली में यह संबंध हो तो व्यक्ति बना बनाया फ्लैट या बना बनाया मकान खरीदता है। कुंडली में अगर पृथ्वी तत्व मजबूत हो, अर्थियल एलिमेंट मजबूत हो, यानी कुंडली में छठा, सातवां और आठवां भाव अगर मजबूत हो, तो ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति बना बनाया मकान या बना बनाया फ्लैट खरीदता है। अगर आपका मूलांक दो हो, यानी जन्म की तारीख दो हो, ग्यारह हो, बीस हो या उनतीस हो, मूलांक चार हो, जन्म की तारीख चार, तेरह, बाईस या इकतीस हो, मूलांक छह हो, जन्म की तारीख हो आपकी छह, पंद्रह या चौबीस, तो ऐसे लोग ज्यादातर बना बनाया मकान या बना बनाया फ्लैट लेने का प्रयास करते हैं। इसकी संभावनाएं थोड़ी ज्यादा होती हैं। तो अगर कुंडली में संपत्ति प्राप्त करने के योग बन रहे हैं, उसकी दशा चल रही है, तो आप दो तरह से संपत्ति ले सकते हैं। एक तो आप जमीन ले सकते हैं, अगर मंगल मजबूत दिखाई दे रहा है तो जमीन लेने की संभावना थोड़ी ज्यादा होती है, और अगर शुक्र मजबूत दिखाई दे रहा है तो बना बनाया फ्लैट या बना बनाया मकान लेने की संभावना थोड़ी ज्यादा रहती है।
तो आपको ये अंतर करना पड़ेगा कि भाई व्यक्ति की किस्मत में जो संपत्ति का योग बन रहा है वो जमीन लेने का बन रहा है या फ्लैट लेने का या बना बनाया मकान लेने का योग बन रहा है, इस पर थोड़ा ध्यान देना होगा।
तो संपत्ति प्राप्त करने के योग आपकी कुंडली में कब बनते हैं और कैसे बनते हैं, ये समझ लिया आपने पंडित जी से। अब बारी आ जाती है राशिफल की। अगली तीन राशियों का हाल जान लेते हैं। पंडित जी बता दीजिए इनका वक्त कैसा रहेगा।
तुला राशि, करियर के मामलों में आपको सफलता मिलने की संभावना दिख रही है। कारोबार के मामले में आपको फायदा हो सकता है। संतान पक्ष की उन्नति भी होती हुई आपके लिए दिखाई दे रही है। खाने पीने की वस्तु का अगर आप दान करें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। शुभ रंग होगा नीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है पचहत्तर प्रतिशत। उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है। वृश्चिक राशि, सेहत आपकी बिगड़ सकती है। करियर में किसी तरह की लापरवाही ना करें। किसी मित्र का सहयोग मिलेगा और उससे आपको फायदा होगा। किसी निर्धन व्यक्ति को अगर हरे फल का दान कर दें तो आपका दिन कुछ हद तक बेहतर हो जाएगा। शुभ रंग होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साठ प्रतिशत, यानी मेहनत ज्यादा होगी, भाग्य थोड़ा कम रहेगा। धनु राशि, करियर में इस समय कुछ परिवर्तन हो सकता है। मानसिक चिंता आपकी दूर होगी। परिवार के मामले में शांति बनाए रखें। भगवान गणेश की अगर आप उपासना करें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। शुभ रंग होगा नारंगी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर प्रतिशत, यानी मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है।
और चलिए आपके सवालों पर वापस लौटते हैं और पंडित जी से जान लेते हैं कि अब कौन से दर्शक का सवाल हम ले रहे हैं। पंडित जी
जी, अगला सवाल हमें संजय जी ने लिखा है, जमशेदपुर झारखंड से लिखते हैं ये। इनकी जन्म की तारीख है उनतीस सितंबर उन्नीस सौ पचासी, नाइनटीन एटी फाइव। जन्म का समय है अर्ली मॉर्निंग चार बजे के आसपास और जन्म का स्थान है पटना। मेल लिखते हैं हमें जमशेदपुर झारखंड से। इस समय ये लिख रहे हैं कि नौकरी भी बदलना चाहते हैं और स्थान में परिवर्तन भी करना चाहते हैं, तो नौकरी बदलने की क्या संभावना है और अगर नौकरी बदलेगी तो क्या साथ में स्थान परिवर्तन भी होगा या नहीं होगा। देखिए संजय जी, दो हज़ार तेईस में हम आपको नौकरी बदलने की कोई सलाह नहीं देंगे, क्योंकि इस साल नौकरी बदलने का निर्णय आपके लिए गलत हो सकता है। तो इस साल आप नौकरी बदलने का प्रयास ना करें। दो हज़ार चौबीस के फरवरी के बाद अगर आप नौकरी बदलें तो एक तो आपकी नौकरी भी बदलेगी और दूसरे आपका बेहतर तरीके से स्थान परिवर्तन भी हो पाएगा। इस साल कोई बड़ा निर्णय लेने से आपको बचना चाहिए और इस साल अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान आपको बनाए रखना चाहिए। क्या उपाय करेंगे? एक मोती बनवा के पहन लीजिए, लगभग दस बारह रत्ती की मोती चांदी की अंगूठी में, दाहिने हाथ की सबसे छोटी उंगली में, शुक्ल पक्ष के सोमवार की रात को मोती पहनना आपके लिए बेहतर होगा। तो एक आप मोती बनवा करके जरूर पहन लें और रोज शाम को एक सौ आठ बार ओम शं शनैश्चराय नमः, ओम शं शनैश्चराय नमः इस मंत्र का जप करें तो आपके परिणाम बहुत बेहतर होंगे।
और चलिए अब पंडित जी से ये समझते हैं कि आपने संपत्ति तो प्राप्त कर ली, आपके पास संपत्ति आ गई, लेकिन उसका फायदा अगर आपको नहीं मिल रहा तो संपत्ति को प्राप्त करने के बाद उसके लाभ के लिए, उसके फायदों के लिए पंडित जी क्या कुछ करना चाहिए वो बताइए।
अब अगर आप संपत्ति खरीदना चाहते हैं और संपत्ति नहीं खरीद पा रहे हैं तो क्या उपाय करेंगे? सबसे पहले ये समझते हैं कि अगर आप जमीन खरीदना चाहते हैं और जमीन नहीं खरीद पा रहे हैं तो जमीन खरीदने के लिए, भूमि के लाभ के लिए क्या करेंगे? तीन महीने तक मंगल को मजबूत करने के उपाय आपको करने चाहिए, क्योंकि जमीन खरीदने की बात जब होगी तो मंगल की बात उसमें ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाएगी।
क्या करेंगे? लाल आसन पर बैठ करके मंगल के तांत्रिक मंत्र का एक सौ आठ बार सुबह और एक सौ आठ बार शाम को जप करेंगे। मंत्र होगा ओम क्रांग क्रीं क्रों सह भौमाय नमः। ओम क्रांग क्रीं क्रों सह भौमाय नमः। इस मंत्र का आपको जप करना होगा रोज सुबह और रोज शाम। मंगलवार को गाय को गुड़ खिलाइएगा, आपका काम जल्दी से जल्दी बन जाएगा। ये उपाय आप लगातार तीन महीने तक करिएगा, आपके लिए बहुत ज्यादा बेहतर होगा। और अगर जमीन खरीदने में कोई भी अड़चन आ रही होगी, कोई भी बाधा आ रही होगी, तो वो बाधा निश्चित रूप से दूर हो जाएगी।
और चलिए अब पंडित जी से ये समझते हैं, अगर अगर आप बनी बनाई प्रॉपर्टी को खरीदना चाहते हैं तो उसके लिए फिर आपको क्या कुछ करना चाहिए पंडित जी?
जी देखिए, अगर आप फ्लैट खरीदना चाहते हैं या आप मकान खरीदना चाहते हैं, बनी बनाई प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं, तो बने बनाए संपत्ति के लाभ के लिए क्या करेंगे? रोज सुबह और रोज शाम श्री सूक्तम का पाठ करेंगे। हिंदी में चाहे हिंदी में करें, संस्कृत में चाहे संस्कृत में करें। शुक्रवार को किसी भी धर्म स्थान में जाकर के, किसी भी मंदिर में जाकर के जो मांगने वाले लोग होते हैं या जो निर्धन हैं, उनको सफेद मिठाई आपको बांटनी है। एक स्फटिक की माला आप गले में धारण कर लें, सफेद स्फटिक की माला, और एक चांदी का छल्ला दाहिने हाथ के राइट हैंड के थंब में अगर आप पहन लें तो क्या होगा? ये उपाय करने से शुक्र वाला पार्ट जो आपके जीवन में है, शुक्र वाला हिस्सा जो आपके जीवन में है, वो हिस्सा मजबूत होगा। और अगर शुक्र वाला हिस्सा आपके जीवन में मजबूत होगा तो निश्चित रूप से आप बना बनाया मकान या बनी बनाई प्रॉपर्टी खरीद पाएंगे।
और चलिए इसके बाद बारी आ जाती है राशिफल पर वापस लौटने की, तो जान लेते हैं पंडित जी से अंतिम तीन राशियों का हाल। तो पंडित जी बताइए कैसा वक्त रहेगा इनका?
मकर राशि, नई जिम्मेदारियां इस समय आपको मिल सकती हैं, ये संभावना आपके लिए बन रही है। धन लाभ के योग भी आपके लिए दिखाई दे रहे हैं और इस समय आप किसी यात्रा पर भी जा सकते हैं। किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज्यादा बेहतर होगा। शुभ रंग होगा क्रीम, और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है पचहत्तर प्रतिशत। उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है। कुंभ राशि, करियर की स्थितियों में सुधार होता दिख रहा है। स्वास्थ्य की स्थितियां आपकी बेहतर होंगी। रुका हुआ धन आपको प्राप्त होगा। भगवान गणेश की अगर आप उपासना करें तो आपका दिन और भी ज्यादा शुभ होगा। शुभ रंग होगा फिरोजी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है पचासी प्रतिशत, यानी सबसे ज्यादा भाग्य आपके साथ बना हुआ है। मीन राशि, करियर में किसी तरह की लापरवाही मत करिएगा। स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखिएगा। अगर अपने बड़ों की सलाह मान करके आप काम करते हैं तो आपको लाभ होगा। किसी निर्धन व्यक्ति को हरे फल का दान कर दें, आपके दिन की मुश्किलें कम हो जाएंगी। शुभ रंग होगा गुलाबी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साठ प्रतिशत, यानी मेहनत ज्यादा होगी, भाग्य थोड़ा कम रहेगा।
और चलिए इसी के साथ वक्त तो चला है इस शो का अंतिम सवाल पंडित जी से जान लेने का। तो पंडित जी, अंतिम सवाल कौन से दर्शक का है?
जी, आज का अंतिम प्रश्न हमें सीताराम जी ने लिखा है और सीताराम जी हमें वाराणसी से मेल लिखते हैं। इनकी जन्म की तारीख है सात सितंबर उन्नीस सौ पैंसठ, नाइनटीन सिक्सटी फाइव। जन्म का समय है सुबह के लगभग छह बज के पंद्रह मिनट और जन्म का स्थान है वाराणसी। सीताराम जी लिख रहे हैं कि संतानों की तरफ से कष्ट बहुत ज्यादा है, संतानों की चिंता भी बहुत है और संतानों का जो सपोर्ट जीवन में मिलना चाहिए वो सपोर्ट जीवन में नहीं है। क्या उपाय करें कि जीवन का संतान पक्ष बेहतर होना शुरू हो जाए? सीताराम जी, सबसे पहले आपको बता दूं कि आने वाले समय में आपकी ये समस्या समाप्त हो जाएगी। ऐसा लगता है कि अगस्त दो हज़ार तेईस के बाद से संतान पक्ष की चिंता दूर हो जाएगी।
लेकिन संतान का बहुत सपोर्ट मिलेगा, संतान की तरफ से बहुत सहायता मिलेगी, इसकी संभावना थोड़ी कमजोर है। इसलिए संतान को लेकर के अपने मन में किसी तरह की अपेक्षा ना रखें तो आपके लिए ज्यादा बेहतर होगा। उस पक्ष पर मत जाएं। हाँ, ये जरूर है कि संतानों के जीवन में जो मुश्किल है वो मुश्किल इस साल के अगस्त के बाद से बेहतर हो जाएगी। क्या उपाय करना चाहिए? देखिए, आप दो काम करिए। रोज सुबह एक बार विष्णु सहस्त्र नाम, विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करिए, बहुत अच्छा रहेगा। और एक पीला पुखराज, लगभग पांच छह रत्ती का पीला पुखराज सोने या पीतल में दाहिने हाथ की तर्जनी उंगली में बृहस्पतिवार की प्रातः अगर आप धारण करें तो आपके लिए बहुत बेहतर होगा।
देखिए, आज हम आ, बात कर रहे हैं, पंडित जी से समझ रहे हैं कि संपत्ति प्राप्ति के योग कैसे बनते हैं आपकी कुंडली में। तो पंडित जी ये बताइए कि अगर कोई भी शख्स मेरी तरह या कोई भी शख्स अगर प्रॉपर्टी खरीदना चाहता है तो उसको किस प्रकार की पूजा अर्चना करनी चाहिए जिससे उसको सीधा सीधा फायदा हो?
देखिए, पहले ही आपको बताया कि संपत्ति के मामले में दो ग्रह इन्वॉल्व होते हैं। एक होता है मंगल, अगर बात जमीन की होती है, और एक होता है शुक्र, अगर बने बनाए फ्लैट की या बने बनाए मकान की बात होती है। दोनों ही स्थिति परिस्थिति में अगर आप संपत्ति खरीदने की योजना बना रहे हैं या अगर आप प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं तो हर स्थिति परिस्थिति में आपको हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए। अगर आप नियमित रूप से ज्यादा कुछ ना करें, सुबह शाम एक एक बार हनुमान चालीसा का पाठ करें तो आपके लिए बहुत शुभ होगा। और हनुमान चालीसा का पाठ करके हनुमान जी से प्रार्थना करें कि आपको संपत्ति का लाभ हो तो निश्चित रूप से आपको संपत्ति का लाभ होगा। तो जो व्यक्ति प्रॉपर्टी का फायदा चाहता है उस व्यक्ति को नियमित रूप से हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए। हालांकि ये बात भी बड़ी महत्वपूर्ण है कि कुंडली में योग होना चाहिए। अगर कुंडली में योग है तो उस समय में, उस दशा में आप नियमित रूप से हनुमान जी की पूजा करें तो एक बेहतर और एक अच्छी प्रॉपर्टी आप जरूर ले पाएंगे। अगर हम रत्नों की बात करें, जेमस्टोन की बात करें, तो सलाह लेकर के मूंगा पहनने से भी संपत्ति का फायदा होता है और सलाह लेकर के ओपल पहनने से भी संपत्ति का फायदा जरूर होता है। तो एक तो आप हनुमान जी की पूजा करिए, अगर प्रॉपर्टी का कोई भी मैटर इन्वॉल्व है तो आपको फायदा होगा। और दूसरा यह है कि सलाह लेकर के एक मूंगा पहन लें या एक ओपल पहन लें, ऐसा करने से भी आपको संपत्ति का लाभ जरूर होगा।
एक बड़ी महत्वपूर्ण बात जो संपत्ति के मामले में है कि देखिए, संपत्ति खरीदने के लिए अक्सर लोन लेना पड़ता है, कर्ज लेना पड़ता है। तो अगर कर्ज भी लेना पड़ रहा है तो हनुमान जी की पूजा अगर आप संपत्ति खरीदने के समय करते रहेंगे तो उससे एक बहुत बड़ा फायदा आपको ये होगा कि जो लोन आप लेंगे, जो कर्ज आप लेंगे प्रॉपर्टी के लिए, उस कर्जे को भी आसानी से चुका पाएंगे। तो अगर आप ये काम करते हैं तो निश्चित रूप से आपको सफलता मिलने की संभावना दिखाई देती है।
और चलिए इसी के साथ पंडित जी से जान लेते हैं कि पच्चीस जनवरी को जिन तमाम लोगों का हैप्पी बर्थडे है उनका वक्त कैसा रहने वाला है पंडित जी।
जिन लोगों का जन्मदिन पच्चीस जनवरी को है, उन्हें हम सबकी तरफ से जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाले वर्ष में आपको आपके करियर में बड़ी सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य की स्थितियों में भी आपके सुधार होगा। धन और कर्ज की स्थिति आपके लिए उत्तम बनी रहेगी। कर्जे चुकेंगे, पैसा आएगा। जो लोग अविवाहित हैं उनका विवाह इस साल हो सकता है। क्या करना होगा? पूरे साल भर भगवान शिव को अगर आप जल अर्पित करें तो ये वर्ष आपके लिए बहुत शुभ रहेगा।
और चलिए पंडित जी से जान लेते हैं आज की जिज्ञासा के बारे में।
एक बहुत बार लोगों से आपने सुना होगा कि लोग कहते हैं कि उसकी असमय मृत्यु हो गई, उसकी अकाल मृत्यु हो गई। तो क्या किसी व्यक्ति की समय के पहले या अकाल मृत्यु भी होती है? ऐसा होता है? देखिए, सृष्टि जो है इसमें सब कुछ अपनी निश्चित व्यवस्था के अनुसार चलता है। कोई भी चीज समय के पहले भी नहीं होगी और समय के बाद में भी नहीं होती। इसीलिए अकाल मृत्यु जैसा असमय देहांत हो गया, अकाल मृत्यु हो गई, ऐसा कुछ नहीं होता। हर चीज अपने समय पर ही होती है। जिसके भाग्य में, जिसके जीवन में जितना आयु का प्रखंड होता है, उतने समय तक उसका जीवन चलता रहता है।
और चलिए पंडित जी से जान लेते हैं आज के शुभ पहर के बारे में।
बात करते हैं शुभ पहर की। दिनांक पच्चीस जनवरी दो हज़ार तेईस, दिन बुधवार। शुभ पहर का समय है शाम को सात बज के तीस मिनट से रात के नौ बजे के बीच में। इस समय में कपूर जला करके भगवान गणेश की आरती करिएगा।
शिक्षा का जो मामला है, संतान संबंधी जो मामला है, ये मामला आपका हल होगा। लेकिन करेंगे शुभ पहर में ही। समय फिर से नोट करें, दिनांक पच्चीस जनवरी बुधवार शाम को सात बज के तीस मिनट से रात के नौ बजे के बीच में।
और चलिए वक्त हो चला है गुड लक राशि के बारे में जानने का। तो पंडित जी बताइए कौन सी है गुड लक राशि और उसका वक्त कैसा रहेगा?
देखिए, हम आपको अलग-अलग राशियों के कर्जों के बारे में बता रहे हैं कि उनके कर्जों की स्थिति कैसी रहती है। इसी क्रम में आज जिस राशि की हम बात करेंगे वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले लोग थोड़े-थोड़े कर्जे लेकर के अपने बड़े काम निपटा लेते हैं। विलासिता और अनावश्यक कार्यों के लिए इनको कर्जा नहीं लेना चाहिए, क्योंकि उसमें आप फंस सकते हैं। क्या करेंगे? कर्ज मुक्ति के लिए अगर आप भगवान शिव की उपासना करें तो कर्जा आपके ऊपर चढ़ेगा ही नहीं, और अगर चढ़ेगा तो आसानी से उतर जाएगा।
और चलिए उपाय तो पंडित जी ने बहुत बता दिए, अब बारी आती है महा उपाय के बारे में जानने की। तो पंडित जी आज का महा उपाय क्या है?
अगर आप किसी मुकदमे में बेवजह फंस गए हैं, मुकदमा लंबे समय से चल रहा है, छुटकारा नहीं मिल रहा है, तो क्या उपाय करेंगे? रोज सवेरे लाल आसन पर हनुमान जी के सामने बैठिएगा, चमेली के तेल का एक दीपक जलाइएगा और इसके बाद एक बार बजरंग बाण का पाठ करिएगा और फिर मुकदमे से छुटकारा पाने की प्रार्थना करिएगा। ये उपाय आप किसी भी मंगलवार को शुरू करें और लगातार सत्ताईस दिनों तक करें, या सप्ताह में एक दिन हर मंगलवार को करें, लगातार सत्ताईस मंगल तक ये उपाय आप करें, आपको मुकदमे से छुटकारा अवश्य मिलेगा। ये ध्यान रखिएगा कि जितने दिन आप ये उपाय करेंगे उतने दिन मांस, मदिरा, प्याज, लहसुन आदि का प्रयोग नहीं करेंगे तो ये उपाय ज्यादा प्रभावशाली होगा, ज्यादा इफेक्टिव होगा।
तो पंडित जी इस महा उपाय के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
तो चलिए आज के इस एपिसोड में फिलहाल के लिए इतना ही। इजाजत दीजिए, बाकी खबरें लगातार जारी हैं। आप देखते रहिए गुड न्यूज़ टुडे। नमस्कार। पंडित जी।